Sociology for PMS का जो चैप्टर नंबर वन है that is the introduction of sociology. अच्छा, इस इंट्रोडक्शन के अंदर uh, हम क्या पढ़ते हैं या हमारी किताब के अंदर जो चीज़ें दी हुई हैं according to the syllabus of Punjab Public Service Commission, उसमें सबसे पहले कि sociology क्या होती है। Sociology जो है ये एक साइंटिफिक स्टडी है जो दरअसल society और सोशल इंटरेक्शंस के ऊपर होती है कि लोग जो है वो एक मुआशरे के अंदर किस तरह से रहते हैं। अगर हम sociology की, अच्छा, sociology के अंदर मुख्तलिफ सोशोलॉजिस्ट ने इसकी मुख्तलिफ डेफिनेशंस दी हैं। जैसे कि उसमें हम देखते हैं कि मैक्स वेबर ने sociology को डिफ़ाइन किया है, इमाइल दुर्खाइम ने sociology को डिफ़ाइन किया है, ऑगस्ट कॉम्टे ने sociology को डिफ़ाइन किया है, ठीक है। तो इस तरह से मुख्तलिफ सोशोलॉजिस्ट ने sociology की मुख्तलिफ डेफिनेशंस दी हैं। लेकिन अगर हम इसका एसेंस निकालें इन सारी डेफिनेशंस का, तो हम ये कहेंगे कि sociology is a social science that includes human societies, their interactions and the processes that preserve and change them. So this is the uh, definition of sociology in nutshell. अच्छा, sociology की डेफिनेशंस के बाद आपने भी तीन से चार जो सोशोलॉजिस्ट हैं उनकी डेफिनेशंस को याद करना है। Sociology की डेफिनेशन के बाद हम हिस्ट्री की बात करते हैं। Sociology की हिस्ट्री उतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसान की हिस्ट्री पुरानी है। ये बाकायदा तौर पे सब्जेक्ट तो नाइनटीन सेंचुरी के अंदर आके इसका डिसिप्लिन जो है वो बाकायदा तौर पे इंट्रोड्यूस होता है, लेकिन जब से दो या दो से ज़्यादा इंसानों ने इकट्ठा रहना शुरू किया तब से समाज की बुनियाद रखी गई और समाज की बुनियाद जो है वो फिर आगे इंसान जो है वो जितना इवॉल्व होता गया, समाज जो है यानी society जो है वो उसी हिसाब से जो है वो इवॉल्व होती गई। इसमें मैंने sociology की जो हिस्ट्री है ना उसको तीन मेजर पैराडाइम्स के अंदर डिस्कस किया है इस किताब के अंदर, जो कि आपको बिल्कुल क्लियर कट पता होना चाहिए कि एक पर्सपेक्टिव मैंने इसका डिस्कस किया है कि जो मॉडर्न साइंस की डेवलपमेंट हुई थी ना वो हुई थी सिक्सटीन्थ सेंचुरी के अंदर। तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी के अंदर मॉडर्न साइंस की डेवलपमेंट के साथ ही सोशल साइंसेज और sociology जो है ना उसकी डेवलपमेंट भी हुई थी। और फिर मैंने दूसरा पर्सपेक्टिव डिस्कस किया है कि दुनिया के अंदर जब पहली दफ़ा डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आई, ठीक है, जो अमेरिका और फ्रांस के रेवोल्यूशन के बाद आई, तो वहाँ से दरअसल बाकायदा तौर पे sociology की इब्तिदा हुई। यानी बाकायदा तौर पे sociology की जो इब्तिदा हुई, बाकायदा तौर पे मैं कह रहा हूँ, हत्ता कि sociology की इब्तिदा तो उस वक्त से है जब इंसान इस दुनिया में आया और दो या दो से ज़्यादा लोगों ने इकट्ठा रहना शुरू किया, लेकिन बाकायदा तौर पे इब्तिदा मैं इसलिए कहता हूँ कि जब डेमोक्रेसी दुनिया के अंदर पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस हुई तो उस वक्त जो है वो sociology की समझ लें कि बाकायदा तौर पे इब्तिदा हुई, क्योंकि लोगों को गवर्नमेंट के अंदर जो है वो शामिल किया गया। और तीसरा मेजर पर्सपेक्टिव sociology के अंदर वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो है इसके बाद से society जो है वो बहुत डिफरेंटली उसका एवोल्यूशन हुआ। तो ये तीन फेजेस आपने sociology की हिस्ट्री के अंदर याद रखने हैं कि एक जो साइंटिफिक डेवलपमेंट डेवलपमेंट हुई सिक्सटीन्थ सेंचुरी के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए। फिर जो फ्रेंच और अमेरिकन रेवोल्यूशंस आए और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के लिए आए, वहाँ से बाकायदा जो है वो sociology जो है वो इवॉल्व होना शुरू हुई फिर फर्दर। और उसके बाद जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो उस वक्त तो society का नक्शा ही बदल गया। तो उस वक्त sociology का जो सब्जेक्ट है उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिली। उसके बाद हम इसमें पढ़ेंगे sociology की इंपॉर्टेंस क्यों, क्या है sociology की importance. As you know that we are living in a society, and to live in a society we must know how to behave in the society, how to live in the society, how to maintain the social order and social conduct in the society. What are what is the importance of norms, what is the importance of values in societies. So all these things are mandatory for the stability of society. So stability of society is directly associated with the importance of society, the importance of sociology. So society के अंदर जो कुछ भी होता है that is associated with sociology. So sociology की importance जो है वो इसके अंदर हमने किताब के अंदर पॉइंट टू पॉइंट जो है वो एक्सप्लेन की है। उसके बाद हमने बात की है कल्चर की और society की। कल्चर क्या होता है, society क्या होती है। जैसे society मैंने कहा कि मुख्तलिफ लोग जो है वो इकट्ठे रहते हैं, एक सर्टन टेरिटरी के अंदर रहते हैं, ठीक है, उसको हम एक society का नाम देते हैं। कल्चर को हम कहते हैं कि जैसे मैं अक्सर एक बात कहता हूँ कि society is composed of norms, values, traditions, civilizations, morals, laws, beliefs and the principles, and all these things make a culture. And the different cultures, uh, one culture can make a society and different cultures can also make a society. So you must know that what is the difference between culture and society. Culture is the part of society, remember this thing. ठीक हो गया। इसके बाद मैंने किताब के अंदर जो है वो इसका बेसिक डिफरेंस बताया है और इसको हमने एक्सप्लेन किया है। उसके बाद जो है वो socialization है। Socialization का प्रोसेस क्या होता है, socialization क्यों होती है, socialization की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। Socialization ये होती है कि आप society से जो कुछ लर्न करते हैं आप उसको एक्सेप्ट करते हैं और आप उसको अडॉप्ट करते हैं, ये आपकी socialization है।
बच्चा जिस दिन पैदा होता है उस वक्त से लेके मरते दम तक उसकी सोशलाइजेशन जो है वो होती रहती है। सोशलाइजेशन का पर्पस क्या होता है ये भी हमने इसके अंदर एक्सप्लेन किया है। थेरीज हमने कुछ डिटेल में डिस्कस की हैं सोशलाइजेशन की, जिसमें हमने चार्ल्स हॉल्टन कूले की थेरी ऑफ सोशलाइजेशन डिस्कस की है। उसके बाद हमने फ्राइड, सिगमंड फ्राइड की थेरी जो है वो सोशलाइजेशन के अंदर डिस्कस की है, और, अ, जो है ना जी एच मीड की थेरी आई एंड मी को हमने डिस्कस किया है सोशलाइजेशन के पर्सपेक्टिव के अंदर। फिर हमने स्टेजेस डिस्कस की है सोशलाइजेशन की, जिसके अंदर पांच स्टेजेस हैं, primary stage, secondary stage, adult stage और एंटिसिपेटरी स्टेज और रीसोशलाइजेशन। और उसके बाद हमने एजेंसी सोशलाइजेशन की डिस्कस की है, जिसमें family, peer groups, religion, educational institutions, occupations etcetera etcetera. फिर हमने इसका क्रिटिसिज्म भी एक्सप्लेन किया है कि इसके ऊपर हम क्रिटिसाइज इसको कैसे कर सकते हैं, वैल्यूज़ को डिस्कस किया है, नॉर्म्स को डिस्कस किया है, स्टेटस को डिस्कस किया है, रोल्स को हमने डिस्कस किया है। और एट द एंड जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस पे के अंदर हमें मिली है वो है सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव्स। फंक्शनलिज्म क्या होता है इसको हमने डिस्कस किया है। A society is composed of different units and every unit has a function. This is called functionalism. उसके बाद हमने डिस्कस किया है कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव। सोसाइटी के अंदर जितने भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट होते हैं, उसके पीछे क्लास डिफरेंस जो है वो मौजूद होता है। ये है दरअसल कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव। और तीसरा सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म या सिंबॉलिक इंटरेक्शन, इंटरेक्शनिस्ट पर्सपेक्टिव। इसके अंदर जो डिफरेंट सिंबल्स होते हैं, लोग आपस में कम्युनिकेट करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, सिंबल्स का क्या रोल होता है इंटरेक्शन के अंदर, इस चीज़ को हमने डिस्कस किया। फिर एंड पे हमने मॉडर्निज्म को डिस्कस किया है, पोस्ट मॉडर्निज्म को डिस्कस किया। मॉडर्निज्म हमने कहा कि एग्रीकल्चर सोसाइटीज जब इंडस्ट्रियल सोसाइटीज में कन्वर्ट होती हैं तो उसको मॉडर्निज्म कहते हैं। और पोस्ट मॉडर्निज्म के अंदर हमने ये डिस्कस किया है कि हमने पुराने सारे जो सच हैं उनको हमने रिजेक्ट कर दिया है। हमने कहा कि दुनिया के अंदर कोई भी एब्सोल्यूट ट्रूथ नहीं होता, यूनिवर्सल कुछ नहीं होता, ये पोस्ट मॉडर्निस्ट कहता है। और इसको हमने पूरी डिटेल के साथ अपनी किताब के अंदर जो है वो बयान किया है। और फिर हमने पोस्ट मॉडर्निज्म की फीचर्स भी बयान किए हैं sociology के अंदर, जो कि globalization, consumerism, fragmentation, cultural diversity etcetera etcetera. ये हमारा पहला चैप्टर है और इस चैप्टर के एंड पे हमने जो है वो एक एक टॉपिक की समरी दी है, तकरीबन तीन पेजेस के ऊपर पूरे चैप्टर को एट द एंड समरी के अंदर हमने कंक्लूड किया है। Thank you so much.